सभी भक्तों को नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है, चलो जान लेते हैं क्या है आपका आज का राशिफल मेश राशिफल आज का दिन मौजमस्ती और आनंद से भरा रहेगा, क्योंकि आप जिन्दगी को पूरी तरह जिएंगे, आपकी माता पक्ष से आज आपको धन लाब होने की पूरी संभावना है, हो सकता है कि आपके मामा या नाना आपकी आर्थिक मदद करें, ऐसे दोस्तों के साथ बाहर ज आपको बैठ कर बातचीट के जरिये मामला सुलजाने की जरूरत है, अगर आप लंबे समय से अपने जीवन में किसी रोचक चीज के होने का इंतजार कर रहे हैं, तो निश्चे ही आपको उसके संकेट दिखाई देने लगेंगे, अपने जीवन साथी के साथ आप प्यार औ गायतरी मंत्र पढ़ें, वरिश राशिफल, किस्मत के भरोसे न बैठें और अपनी सेहत सुधारने के लिए कुद मेहंत करें, क्योंकि हाथ पर हाथ रखे रहने से कुछ नहीं होने वाला, अब वक्त आ गया है कि आप अपना वजन काबू में करें और स्वस्थ रहने के ल अपने हितों को अंदेखा न करें, हो सकता है कि वे आपकी जरूर्तों को ज्यादा गंभीरता से न लें, सच्चे और पवित्र प्रेम का अनुभव करें, नई परियोजनाओं और कर्चों को टाल दें, आज घर में किसी पार्टी की वजह से आपका कीमती समय बर्बाद हो स आपका जीवन साथी आज पूर्जा और प्रेम से भरपूर है। जो आपके और प्रीजनों के बीच गतिरोध पैदा कर सकते हैं। आप अपने प्रिये की बाहों में आराम महसूस करेंगे, आपके लिए आज बहुत सक्रिये और लोगों से मिल जोल भरा दिन रहेगा। लोग आपसे आपकी राय मांगेंगे और जो भी आप कहेंगे उसे बिना सोचे मान लेंगे। इस राशी के उम्रदराज जातक आज के दिन अपने पूराने मित्रों से खाली समय में मिलने जा सकते हैं। आपका प्यार, आपका जीवन साथ ही आपको कोई खूबसूरत तोहफा दे सकता है। उपायक गंगाजल को घर में छिड़कना पारिवारिक जीवन में सुख शान्ती देगा। आपका उदार स्वभाव आज आपके लिए कई कुशनुमापल लेकर आएगा। धन आपके लिए जरूरी है, लेकिन धन को लेकर इतने संजीदा न हो जाएं कि अपने रिष्टों को ही खराब कर दें। घर में और आसपास छोटे मोटे बदलाव घर की सजावट में चार चांद लगा देंगे। पुरानी यादों को जेहन में जिन्दा कर दोस्ती को फिर से तरोताजा करने का वक्त है। कार्यक्षेत्र में आप खुद को खास महसूस करेंगे। आप खुद को समय देना जानते हैं और आज तो आपको काफी खाली समय मिलने की संभावना है। खाली समय में आज आज आप कोई खेल खेल सकते हैं या जिन जा सकते हैं। आपको और आपके जीवन साथी को कोई बहुत सुख़त खबर सुनने को मिल सकती है। आज असफल हो सकते हैं हालांकि आपको इससे घबराने की जरुरत नहीं है, स्थिती जल्द ही सुधेगी जितना आपने सोचा है। आपके दोस्त उससे ज्यादा मददगार साबित होंगे, रोमांस के लिए बढ़ाए गए कदम असर नहीं दिखाएंगे, साजहेदारी में कि ये गए काम आकिरकार फाइदे मन साबित होंगे, लेकिन आपको अपने भागीदारों से काफी विरोध का सामना करना पड़ सकता है। आज खाली वक्त का सही उप्योग करने के लिए आप अपने पुराने मित्रों से मिलने का प्लान बना सकते हैं। आपका जीवन साथी आ अपनी नकारात्मक भावनाओं और वृत्तियों पर लगाम लगा कर रखें। आपकी रुढिवादी सोच पुराने कयाल आपकी प्रक्ती में रोडा बन सकते हैं, उसकी दिशा बदल सकते हैं और आपकी राह में आगे कई बाधाय खड़ी कर सकते हैं। किसी करीबी रिष् इमजाक भरा बरताव घर के वातावर्ण को हलका फुलका और कुशनुमा बना देगा। प्रेम के दृष्टिकों से आपके लिए यह दिन विशेश रहने वाला है। व्यावसाइक मीटिंग के दौरान भावुक और बड़बोले नहों। अगर आप अपनी जबान पर काब बिताना पसंद। करेंगे प्यार, नस्दीकी, मस्तीमजा, जीवन साथी के साथ यह एक रोमानी दिन रहेगा। उपाय गौदान करें। यदि संभव न हो तो गौँ खरीदने के मूल्य के बराबर दान गौँ आश्रम में करने से स्वास्थय अच्छा होगा। तुला रा आचक हालात में पाएंगे, जो आपको आर्थिक फायदा पहुचाएंगे, बुजुर्ग रिष्टेदार अपनी बेजा मांगो से आपको परिशान कर सकते हैं, व्यक्तिगत संबंध संवेदनशील और नाजुक रहेंगे, एक अहम प्रोजेक्ट जिस पर आप काफी अरसे से काम कर रहे थे, तल हो सकता है, व्यस्त दिनचर्या के बावजूद भी आज आप अपने लिए समय निकाल पाने में सक्षम होंगे, खाली वक्त में आज कुछ रचनात्मक कर सकते हैं, आपके जीवन साथी की कामकाज को लेकर व्यस्तता आपकी उदासी का कारण बन सकती ह उपाय सरपाकार चान्दी की अंगूठी धारन करने से पारिवारिक जीवन खुशाल रहेगा व्रिश्चिक राशिफल जो धुन्ध आपके चारों तरफ चाई हुई है और आपकी प्रक्ती को बाधित कर रही है, उससे बाहर निकलने का समय है आज के दिन आपको अपने उन दोस्तों से बचकर रहने की जरूरत है, जो आपसे उधार मांगते हैं और फिर उसे लोटाते नहीं है घर के किसी सदस्य के व्यवहार की वजह से आप परिशान रह सकते हैं, आपको उनसे बात करने की जरूरत है, जो भी बोलें, सोच समझ कर बोलें, क्योंकि कड़वे शब्द शान्ती को नश्ट करके आपके और आपके प्रिये के बीच दरार पैदा कर सकते हैं हाल में विक्सित किये गए व्यावसायक संबंध आगे चल कर बहुत फाइदा देंगे, शाम का वक्त अच्छा रहे इसके लिए आपको दिन भर मन लगा कर काम करने की जरूरत है, जीवन साथी के साथ वादविवाद होने की काफी संभावना है उपाए अच्छे प्रेम संबंधों के लिए सफेद रुमाल जेब में रखकर जाएं परंतु ध्यान रहे की रुमाल गंदा न हो धनु राशिफल उन भावनाओं को पहचाने जो आपको प्रेरित करती हैं डर, शंका और लालच जैसी नकारात्मक भावनाओं को छोड़ें क्योंकि ये विचार उन चीजों को आकरशित करते हैं जो आप नहीं चाहते हैं लंबे समय से अटके मुआवजे और कर्ज आदी आकिरकार आपको मिल जाएंगे रिष्टेदारों से अचानक तोफ़ा मिल सकता है लेकिन पूरी संभावना है कि वे इसके बदले में आप से कुछ चाहते हों अपने प्रिय से दूर होने के बावजूद आप उसकी मौजूदगी महसूस करेंगे अपने बॉस वरिष्टों को घर पर बुलाने के लिए अच्छा दिन नहीं है आज आप सारे रिष्टों और रिष्टेदारों से दूर होकर अपना दिन किसी ऐसी जगहे पर बिताना पसंद करेंगे जहां जाकर आपको शांती प्राप्त होती है आपको और आपके जीवन साथी को कोई बहुत सुखद खब सुनने को मिल सकती है उपाय एक मीठी रोटी कुट्टे को खिलाने से पारिवारिक जीवन अच्छा चलेगा मकर राशिफल बेकार की बात पर बहस करके अपकी उर्जा जाया न करें याद रखें की वाद विवाद से कुछ भी हासिल नहीं होता लेकिन खोता जरूर है अगर आपका धन से जुड़ा कोई मामला कोटक चहरी में अटका था तो आज उसमें आपको विजय मिल सकती है और आपको धन लाब हो सकता है दोस्त शाम के लिए कोई बढ़िया योजना बना कर आपका दिन कुछ नुमा कर देंगे आपका प्रिय आपसे वादे की मांग करेगा लेकिन ऐसा वादा न करें जिसे आप पूरा न कर सकें कार्यक्षेत्र की बात करें तो आपकी टीन का सबसे ज्यादा खीजने वाला व्यक्ति काफी समझदारी की बाते करता नजर आ सकता है आज लोग आपकी वह प्रशंसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते थे पारिवारिक विवादों के कारण आज आपका वैवाहिक जीवन प्रभावित रह सकता है उपायत लाल रंग के वस्त्र अधिक धारन करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा कुम्भरा शिफल परिवार के इलाज से जुड़े कर्चों में इजाफे को नकारा नहीं जा सकता है नए करार फाइदे मंद दिख सकते हैं लेकिन वे उम्मीद के मुताबिक लाभ नहीं पहुँचाएंगे निवेश करते समय जल्दबाजी में निर्णय न लें आपको अपना बाकी वक्त बच्चों के संग गुजारना चाहिए चाहे इसके लिए आपको कुछ कास ही क्यों न करना पड़े आपकी शोहरत बढ़ेगी और आप आसानी से दूसरे लिंके लोगों को अपनी तरफ आकरशित करेंगे आप काम्याभी जरूर हासिल करेंगे बस एक एक करके महत्वपूर्ण कदम उठाने की जरूरत है बाक्चीत में कुशलता आज आपका मजबूत पक्ष साबित होगी आपके वैवाहिक जीवन में शारिरिक सुख के नजरिये से कुछ खूबसूरत परिवर्तन हो सकता है उपाएक खोटा सिक्का नदी में बहाने से स्वास्थ्य बहतर होगा मीन राशिफल खाल की घटनाओं से आपका मन बेचैन हो सकता है शारिरिक और मानसिक लाब के लिए ध्यान वयोग फाइदेमंद साबित होंगे निश्चित तोर पर वित्तिय स्थिती में सुधार आएगा लेकिन साथ ही कर्चों में भी इजाफा होगी लोगों और उनके इरादों के बारे में जल्दबाजी में फैसला न लें हो सकता है कि वे दबाव में हो और उन्हें आपकी सहानु भूती वविश्वास की जरूरत हो जिनकी सगाई हो चुकी है वे अपने मंगेतर से बहुत सी कुशिया पाएंगे कामकाज के मोर्चे पर आपको सबसे सनेह और सहयोग प्राप्थ होगा आज मौसम का मिजास कुछ ऐसा रहेगा कि आप विस्तर से उठने को राजी नहीं होंगे विस्तर से उठने के बाद आपको अहसास होगा कि आप अपना कीमती समय बरबाद कर चुके हैं आपका जीवन साथ ही आपकी बहुत तारीफ करेगा और आप पर बहुत सनेह उढ़े लेगा उपाय ब्रावरी ब्रॉसा बुधाय नमह इस मंत्र को ग्यारा बार उच्चारन सुभशाम करने से पारिवारिक जीवन रहेगा